भक्ति एक देवी है जो तपस्षा करके भगवान स्वी हरी को प्रशनक किया स्वी कृष्ण को और भगवान स्वी कृष्ण ने कहा कि मेरे भक्त के हरदय में निवास करो और उनको पुसन करो इसलिए भक्ति जब हुदय में आती है तो भगवान स्वी हरी आपने आप उनके पाश आ जाती है क्योंकि जहां भक्ति है वहां स्वी कृष्ण है भक्ति देवी के उत्पत्ति हुई दक्षीन भारत में मद्द प्रदेश महाराष्ट गुमते हुए जब भक्ति देवी गुजराट ना है तो पुरापा में गर्शित हो गया क्योंकि भक्ति को गुजराट में कोई पूछते नहीं उनके दो पुत्र ज्यान और बर्याग को बहुत पूछते है इसलिए वह तरुन हो गया योबक हो गया फिर भक्ति देवी आपने दुना पुत्रों को लेके घुमते घुमते पुरा भारत बर्मन करते हुए ब्रिंदावन जैसे ही पधारे प्रवेश किया तो भक्ति देवी पहले से भी ज़्यादा सुन्दर तरुनी योबती की रूप में आपने हो पाया है भक्ति देवी इसको देखके तो प्रशन हुई साथी साथ उनके दू पुत्रों था ग्यान और बर्याग्यों वो दुना जरा जिर्ण हो गया अर्था बुरापा में गरसित हो गया एक जर जर होके मिट्टी में लेट गया अपने पुत्रों को इस दसा को देखते हुए भक्ति देवी के बहुत गलानी हो रहा है क्या है मैं तो माता हुँ और मेरा दू पुत्र है इस क्या हल हुआ है मैं बिंटावन की महात्य इतना जड़ा है की विप्रöm प्रधन्न-श्यत्र है प्रेम प्रधन्न-श्यत्र है बहाव प्रधन्न-श्यत्र है इसलिए सी विद्दा वन में घ्न और我 कोई पुर्जदा नहीं है उसी लिए उसका ज़रा जिरना वस्त हो गया। लेकिन दूसरा बात ध्यान दिने का है कि कुछ भक्ति लोग ऐसा कहते है कि यह नहीं हमें अस्री प्रेम चाहिए भक्ति चाहिए हमें ज्ञान बर्यज्ञ कुछ नहीं चाहिए। और भक्ति की हिगान और भाग्ति मैं सतन्य कि वह seeking थे vip कि ओला चाले को बाले बने देक्षा के धाया बखती जो डेंज्जार होता है वह बाले दिनने परस्ट दोर यह जाने वाला है इसलिए वो तेज्ज है भक्ति देवी आये और ज्ञान ब्राग उत्पन्न हो वो भक्ति के पूशक है भक्ति को रूते हुए देखे नारज जी ने जब देखा भक्ति रूते हैं तो नारज जी आके भक्ति देवी को आस्वाशन किया और दूनों पुत्र को स्वास्त करने का संकल को लिया लेकिन सारे कथा सुना दिया इतिहास महभारत और बेद बिगान तो बार बार गिता परे है लेकिन भक्ति दिवी के दुन पुत्रों जैसा जैसा चैतन तो हुई आग खुले फिर वो बेहुसों के गिर जा दे थे नाराज जी को समझ में ने आया कि क्या करा जाए देवानी हुए आकास से हे नाराज जी तुमारे उद्धाम बहुत ही अच्छा है लेकिन तुम सत कर्म करो सत कर्म करने से वो संबब हो कि दुन ठीक हो जाएगा नाराज जी ने कहां कि सत कर्म क्या है तो बता देजी हम उही कर दाराज जी मनिमन कह रहा है कि अच्छा में इतना शमाई से बेद विदान तो पाट कर रहो के इसकारमन है अब इसकार माई है कि आप से पुछो नाराज जी तो पुरा भारत का साधोंको पूछा लेकिन कोई शाधों भी उनका ठीक ठीक आथा नहीं कर पाया उन्होंने शिन् तो चारो को चारो ने जब देखा कि नारज जी बहुत अप्रशन मन से शिन मन से वो कोई विचरन करते जा रहा है तो चारो भाही ने पूछ लिया क्या महराज नारज जी आप तो भगवान की मानश पुत्र हो आप श्रीहरी की प्रधान भक्त हो आपके मन में इतना ग्राणी बिशाद च्छाइं हुई है क्या बात है आपके पास तो ऐसा कोई चीज भी नहीं है कि चोड़ने चोड़ी कर लेगा डाकोने लोट लेगा आप तो फक्कर शादू है तो नारज सारे बात ये खुल के बोले है इन चारो कुमार को चार कुमार साधालन तो है नहीं उनकि वह वह भी ब्रह्मा का प्रसम संतार है बटुक के रूप में रहते हैं तो चार कुमार ने नारज जी को कहा कि है नारज जी आप स्रीमद भागवत का परायन करो भागवत अध्यायन करते ही इन ज्ञान और बर्यागव स्वस्त हो जाएगा भक्ति दिवी के ग्लानी नस्ट हो भक्ति दिवी प्रशन नहीं हो जाएगा तो इस प्रकार जब चार कुमार ने नारज जी को ऐसा बताया नारज जी ने कहा मेने उपनिशवत महाभारत रामायन गीता बेद विदानतों सब कुछ बार बार परा बेद की आंधर ही सबतत्व है विदानतों सुत्र के आंधर परने से जब उनका चेतनता नहीं आये वो ठीक नहीं हुआ बले भागवत परने से कैसा हो जाएगा प्रस्ण तो सही है लेकिन प्रस्ण को समझना है तो उत्तर दिया सनकादी रिशी चार कुमार सनक शनंदन कहा कि है नारज जी देखो आप भी भागवत का महतु जानते हो क्योंकि जब व्यार जी ने अप्रस्ण होके गलानिक हो रहा थे तो उस समय आप भी व्यार जी को आके भागवत का ही उपदेश दिया व्यार जी भी आपको ही प्रस्ण किया था कि मैंने सब कुस रचना किया लेकिन मेरा मन में प्रस्णता नहीं आ रहा है मैं अप्रस्ण क की रूप में महावारत रचना किया वेद को रचना के चार हिस्चा में बाड़ दिया उपनिशत रचना किया ब्रह्म शुत्र को ब़्या से बिश्तर किया सब्तक्तों लेगिन फिर मेरा मन अप्राशन नहीं है तब आप भी उस समय उनको भागवत रचना करने के ज्ञान दिया और आप आज इबाद भूल गया इसलिए है महराज भागवत बले वो वेद ग्रान्त से ही आया है वेद का सार है देखो आम कितना सुमिस्ट है मिठा है आम पाकने से कितना मिठा लगते हैं लेकिन कोई कहे कि आम कितना मिठा है अगर मैं उसका पेर को चबाओंगा उसका डाली पत्ता को चबाओंगा आम के तो उस मिठा को उसमें नहीं मिलेगी बले वो आम का पेर से ही आम आया है लेकिन आम में जो स्वाद है उस पेर में उस स् खि में भूखतक्ताइ दिपक जला पूरिय में जए पूरी गीशा रवीीं तीपक्ताइया आप Combat अनकती रिशी अग्यार स्कीमित St. P. Paul ऑनको समाज में भागवत कि उसने अपने भाग Об्क्मात का भागवत स्कीमित स्रवन करो हम तो सुरुता बांते आप बगता बन जो तो आनंद गाट में अथाथ हरिद्वार से थोरा से उपर आनंद गाट है उस आनंद घाट में हरिद्वार में स्रीमद भागवत की साथ दिन की सप्ता कथा हुई है तो इसका मतलब है कि स्रीमद भागवत बले बेद से ही आये हैं बेद का ही सार है तो बेद से आने से भी वो बेद का सार है भागवत से जो चीज प्राप्त हो सकता है बेद से भी वो चीज प्राप्त नहीं हो सकता है जिसा कि स्वमंदर का पानी ही हम लोग बरसात के माद्दम से उसको प्राप्त करते हैं सारे खेत खलिहान में बरसते हैं जीवों के जिवन शरुब बन जाते हैं वही अगर पानी हम लेने के लिए डाइरेक्ट स्वमंदर में गुता लगाएंगे ये शमंदर में जाएंगे तो वो पानी से हम कोई भी काम नहीं कर सकते हैं लेकिन प्रक्रिया के माध्दम से वही पानी जब बदल के द्वारा बारिश के द्वारा हमारी खेती-खलियान में हमारे जिवन में बरसते हैं तो हम लोगों को जिवन दायक हो जाता है जिवन दाता सब कुछ है लेकिन उसमें जो भक्ति रूपी शिद्धान तक उठाना उसाधारण के बास बसका नहीं है इसलिए महापुरुष लोग अतद्व्यास जी ने शुक्देव गुश्वामी ने हमको जिस प्रकास श्रीमत भागवाद उस बेद रूपी शमुद्र से मत के उसका अम्रित हमको दिये है उसी अम्रित को हमें पान करना चाहिए शमुद्र है शमुद्र पानी का सुरुत है उसका भी शम्मान है लेकिन जिस कारे को आप बरसात के जल से कर सकते है उस कारे आप शमुद्र के जल से नहीं कर सकते है इसी प्रकार जिस कारे आप भागवत से कर सकते हैं, उसका आप वेद से नहीं कर सकते हैं, वेद निशन्द है, हमारी शास्त्र का मूल नियू है, लेकिन हमारे लिए उपादे हैं, हमारे लिए सब्चे ज्यादा महत्त्रपुर्णा श्रीमा भागवत, ये शास्त्र प्रमान है, भागवत वेद का व बिल्कुल जो सार चीज है भगवान स्री क्रिष्ण को कैसा भक्ति करें कैसा भक्ति करके प्रेम प्राप्त करें वही जीब का प्रधान लक्ष है उसी को कैसा संपन्न करें वही शिक्षा स्रीमत भागवत में हैं इसलिए भागवत में कर्मकांड़ ज्यान कांड़ को साइट म नहीं है ब्रिंदावन मायापूर एक ही है जिसके श्री कृष्णा और स्रीचितन्य महापूर वह एक है इसी प्रकार नवद्धीव मायापूर और ब्रिंदावन में किसी प्रकार अंतर नहीं है जिसका